Hello Friends, मैं आज आपको 2004 की 3 Iron ये एक romantic Korean movie explain करने वाला हूँ इस movie की IMDB rating 8 है और इतनी अच्छी rating ये movie dissolve भी करती है एक शादी शुदा औरत के साथ अलग type के affair की एक story है इस movie में जो भी main characters है इनका कोई भी dialogue नहीं है पर cinematography इतनी अच्छी है कि आपको जो भी इन characters को लग रहा है ये बताया जाता है इस movie में जो main characters है ये गवी भी बोलते नहीं पर इनके जो dialogue से है ये उनके emotions से कनवे हो जाते है बहुती कम dialogue और बहुती अच्छी cinematography इस movie में हमें दिखाई जाती है इस movie में जो भी सेन है इन सब के symbolic milling के साथ मैं आपको इस movie का explain करूँगा तो चलिए शुरू करते है movie start होती है और हमें हमारा main character के दिखाई गया है ये एक बहुती शान सिटी में हमें दिखाई गया है बहुती कम लोग यहां रहे थे बहुती कम traffic वेगरा होती है इसका actual में एक plan होता है यह हर जगा जाता है और वहाँ अपने pomplets लगा कराता है जिस घर पे उसने अपने pomplets लगाया है उसका owner अगर उस घर में होगा तो वो यह निकाल कर लग दिखा अगर यह pomplets नहीं निकला होगा इसका मतलब यह घर पर कोई नहीं है घर का owner कहीं बाहर गया है केको फिर यह पता चलता है तो वो घर में घुश जाता है हमें आप यही दिखता है वो एक building में आ चुका होता है वहाँ फिर डोर देखता है जहाँ पर उसका pomplets अभी ठीटका हुआ होता है फिर वो डोर open कर लेता है उसके पास टोर open करने के लिए बहुत सारे tools विगरा भी होता है घर में अंदर जाता है तो एक phone machine भी चेक करता है वहाँ पर message होता है कि हम family vacation बाब बाहर गये है यह घर की family का message होता है यह घर में हमें shower लेते वह दिखता है वहाँ खाना बगाता है वहाँ बहुत सारे चीज़े करता है और अगर इस घर में कुछ टूटा फुटा होगा तो यह भी repair कर देता है जिस घर में वो जाता है अपने camera के साथ वहाँ एक photo ले लेता है जिस घर में भी वो जाता है उस घर में लोग जिस तरह से रह रहे थे यहने कि जो भी काम वो कर रहे थे यह सब काम वो करता है अब मैं आपको इस character के बारे में और भी बतातू यह एक free solo होता है जहाब इसे जाना होता है वहाँ वो चला जाता है अलग-अलग शेहरों में गुमता है और यही trick वो करता रहता है जिस घर में कोई लोग नहीं रह रहे है उस घर में जाता है उनकी lifestyle जीता है यह वहाँ से कुछ भी चोरी वेगरा नहीं करता एक ही life में अलग-अलग चीज़े experience करकर इसे रहना होता है जो कोर हो experience कर चुका है इसके एक memory वो फोटोज में लेता है अब next scene में हमें दिखता है कि जिस घर में के रह रहा था वहाँ की family फिर सी घर आ जाती है इस family में mother, father और son होते है यहां mother ज़रा नाराज होती है वो vacation पर जाकर आई है पर फिर भी उसे वो vacation अच्छी नहीं लगी थी इस family जो चोटा बच्चा जोता है वो अपनी खिलोनकी गेन लेकर आता है यह पहले तूट गई थी पर अब के नहीं इस रिपेर कर दिया है वो अपनी mother पर point करता है वो इसकी mother frustrated होती है तो के दी की चला दो और यह चला भी देता है यहीं scene खतम हो जाता है next scene में फिर से नया neighborhood में हमें के दीखता है यह बहुत ही अच्छा neighborhood होता है और बहुत ही बड़ा यह घर होता है इस घर में वो आ जाता है घर में आने के बाद देखता है कि यहाँ कोई है या नहीं और वहाँ एक औरत होती है जिस यह spot नहीं कर पाता वो बहुत ही चूप चाप उसे हरी गर-गर phone वीकप करने के लिए बोल रहा होता है उसे sorry भी कहता है वो कहता है मैंने तुमारे लिए बहुत कुछ किया है फिर भी तुम unsatisfied हो वो गुसा होकर उसे phone वीकप करने के लिए बोलता है यह घर में ही चूप रहे लेती है यह फिर से अपना सब जो रूटिन होता है वो करने लग जाता है उस घर में कपड़े दोता है अगर उस घर में कुछ टुटा-फुटा होगा तो रिपेर करता है यह औरत अब केज जो भी सब कर रहा है यह देख रही होती है और वो कुछ भी आवाज नहीं करती और सिब आउज़र करती रहती है इसका नाम हम क्रीम रखेंगे केज होता है वो घर के काम करकर बहुत ही सैडिसफाइड उसे महसूस होता है कि हमें एक प्लांट को वाटर करते हो दिखता है नेक सिर में हमें क्रीम दिखाए गई है और उसके पास एक पेंटिंग होती है और वो भी इसी प्लांट की होती है यह प्लांट क्रीम को ही रिप्रेजन करता है और के अब उसे वाटर कर रहा है क्रीम पूरी तरह से मुर्जा चुकी है पर अब इसकी लाइफ को वो फिर से जिन्दा करेगा केक ये खौपी होती है जिसमें वमेशा गोल्फ खेलता है के जो घर होता है इस घर में क्रीम के बहुत सारे फोटोज होते है क्रीम पहले मॉडलिंग करती थी के जब इस घर में एक वेटिंग मेशिन पर खड़ा होता है तो एक काम नहीं कर रहे होती क्रीम के लाइफ का बैलन्स रिपेजिन करती है जब रात होती है और के सोय हुआ होता है तब इस क्रीम दर्वाज खोलती है कि ये देखकर डर जाता है तो इस फोन पर और एक मैसेज आता है इस मैसेज में उसका पती बोलता है कि अभी गभी फोन पीकप करो वरना में घर आ जाओंगा यह जब फोन चल रहा होता है तो खिक कपड़े बगरा बहेंदा है और फिर से नई जगा पर जाने के लिए रेडी हो जाता है के फिर हमें हावे पर दिखा गया है इस औरत के साथ जो भी हो रहा है गलत हो रहा है इसके बारे में सोच रहा होता है थोड़ी देर बाद वो सोचता है और फिर से इसी घर में आ जाता है वो देखता है कि क्रीम शौर में है और वो रो रही है वो फिर उसे चियर अप करने के लिए थोड़ा सा म्यूजिक लगाता है थोड़ी दिर में क्रीम का हस्बन भी वहा जाता है सब दरवाजे खुले होते हैं तो इसके लिए उसे डाटता है उसे पोच्छता है कि तुम फोन क्यों नहीं आंसर करी थी वो अपने बिजनेस ट्रीप पर कुछ काम नहीं कर पाता तो इसका भी ब्लेन वो क्रीम पर ही करता है क्रीम को बोलता है कि मैंने तुमें कहा था कि तुमें ऐसे कपड़े नहीं पहनने है उसे क्या पहनना चाहिए क्या नहीं इसके लिए भी उसे restrict करता है वो कहता है कि मैं कहता हूँ वो तुम क्यों नहीं करती तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हें तकलिफ दूँगा उसके पास फिर वो बैठता है वो उसे जबरदसी करने के कोशिश करता है बॉल्स पढ़े होते हैं कि अपना निशाना अब बदल लेता है, क्रीम का husband पर निशाना लगाता है, और उसे बहुत बुरी तरह के इंचेवर कर देता है, क्रीम का husband अब ground पर गिर जाता है, यह जो घर है, इसमें क्रीम की बहुत सारी modeling की फोटोज है, एक शौट में हमें दि कर विश्याहिए फिर से फिल करना चाहती इस शॉट से उन्होंने रीप्रिजेंट किया था और अब हमें दिखता है कि क्रीम अब के के साथ पाइक पर उसके चली जाती है वह पुसके हस्बन के साथ ने रहना चाहती की का जो भी रूटिन है उस रूटिन में वो घुल में जाती है वो उसके साथ अलग-अलग नेवरोर्ज में जाकर पॉम प्लेट चिपका दिये और उसके साथ ही रहती है नेकसिन में हमें दिखता है कि के उसकी गोल की फैक्टिस कर रहा होता है वो एक कार्डन में खेल रहा होता है पर वो बॉल कहीं जाये ना इसलिए उसने उस बॉल को बान दिया होता है यह जब वो खेल रहा होता है तब बॉल के सामने क्रीम आ जाती है कि अपनी खेलनी की direction change करता है पर उसी direction में फिर से cream आ जाती है कि फिर अपना खेलना ही बन करतेता है, यह represent करता है कि जो life है जैसे तरह से वो जीता है उसके बीच में अगर cream आ गए फिर वो violence की तरफ नहीं मुढने वाला अब next girl में कीमोर के आ जाते है यह जो घर होता है एक photographer का घर होता है यहाँ cream का photo भी होता है जैसे हमने देखा था कि के अलग-अलग घरों में जाकर वहाँ की चीज़ें बेगर रिपेर करता है यहाँ भी वही वह कर रहा होता है cream जब उसके photo को दीखती है तब उसके फोटो को निकाल लेती है उसके फोटो को निकाल कर वो फिर से फ्रेम में लगाती है पर इस पार उसने वो कट करकर लगाया होता है अनसॉल पजल की तरह अलग अलग जगा पर ये फोटो कट करकर उसने लगाया होता है ये photo represent करता है कि जैसे हम cream को देखते है वैसी वो नहीं है इसमें बहुत सारे layers से वो एक human being है जिस तरह से human beings complicated होते है उसी तरह से वो भी है उसके husband ने उसे कहा था कि मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया है पर फिर भी तुम ऐसा क्यों करती हो इतनी simple सब को चीज़े नहीं होती आदमी के अलग-अलग emotion होते और आपको सब चीज़ों को जान लेना चाहिए उसके husband का सिर्फ उसके लिए सब चीज़े करना यह सब vision नहीं है Nixon में हमें cake खाना पकाते हो दिखता है बहुत सारा खाना वो cream के लिए बनाता है यह सब खाना वो उसे दे देता है यहाँ वो उसके लिए बहुत ही care कर रहा है यह हमें दिखता है और फिर से जैसे मैंने आपको बताया था कि cream एक plant को represent करती है उसी plant को के फिर से water कर रहा होता है थोड़ी दर में घर के बाहर photographer की जो girlfriend होती है वो आ जाती है कोई door open नहीं करता तो वो चली भी जाती है पर अब care cream यहाँ नहीं रह सकते कि जिस तरह से हर घर में photo लेता है उसी तरह से वो photo ले रहा होता है पर cream भी इस photo में आ जाती है उसके life का अब वो part बन चुकी है यह scene represent करता है हमें फिर से एक नए घर में वो दिखाए गए है या एक boxer का घर होता है इस घर में वो जाते है drink वेगरा करते है music चलाते है enjoy कर रहे होते है जब रात होती है तो वे दोनों एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है इस घर में जो boxer रह रहा था वो honeymoon पर गया था रात में घर वापस आ जाता है वो जब इन दोनों को देखता है केक को बहुत ही मारता है रात में फिर के और क्रीम यह दोना एक bench पर बेटते है क्रीम उसके लिए noodles में करा लाती है उसे वो अपने हाथों से खेलाती है थोड़ी देर बाद फिर से के अपनी goal practice करने लग जाता है इस बार वो जब goal practice कर रहा होता है उसका ball restricted नहीं रहता वो ball बहुत ही दूर चला जाता है वो इसके वज़े से एक आदमी का accident हो जाता है जिस कार में accident हुआ होता है वो है एक लड़की होती है जो बहुत ही injured हो चुकी होती है केको ये देखकर बहुत ही बुरा लगता है वो रोने लग जाता है ये सिन रिप्रेजेंट करता है कि केको लगता है कि वो सब control कर बारा है पर life में कुछ चीज़े आपके हाथ में नहीं होती control कर बाना रात में दोनों फिर से नए घर पर आ जाते है जब सुपह होती है फिर से अपना routine स्टार्ट करते थे इस बार नए घर वो ढूंडते है जब वो building में आते है और घर खोलते है तो इसे smell आ रही होती है जब ये चेक करते है तो वहाँ एक आदमी मरा पड़ा होता है कि यहाँ से निकल जाने वाला होता है पर cream यही रुकती है यह आदमी अपने मुझे से खोन आकर मर गया होता है तो यह सब खोन वेगरा यह सब साप करते है के call कर कर देखता है इस आदमी के son को यह call लगता है पर ये कुछ भी नहीं बोलता जब ये दोनों इस घर में खाना खा रहे होते तो थोड़ी देर बात इस आदमी का सन और उसके डॉटर इनलो आ जाते है वो चेक करता है कि उसके फादर का है पर उसके फादर उसे कही भी नहीं मिलते वो इन दोनों को फिर घर में रुखने के लिए बोलता है और पुलिस को कॉल कर देता है पुलिस फिर हमें के और क्रिम को इन्वेस्टिकेट करते हुए दिखती है के का कैमेरा उनके पास होता है वो फिगर आउट गरता है कि बहुत सारे घरों में रहा है क्रीम में से ऐसा उसके हस्बन ने रिपोर्ट किया होता है यह पुलिस फिर उसके हस्बन को कॉल कर देते है यह पॉलिस ऑफिसर जब के को धमगाता है तब के उस ओल्ड मैन की लोकेशन दे देता है actual में के ने इस old man को एक proper burial दिया होता है उसके घर के पास ही एक पेड़ की नीचे उसे गार देता है तो ये चेक करने के लिए जो आदमी जाता है वो officer के पास आकर उसे कहता है इसे बहुत ही अच्छी तरह के इससे गारा गया था उस old man का इसने इतना खयाल किया था कि ये उसका actual mission हो क्रीम का पती उसे अपने घर लेकर आता है उसे कहता है कि मैं बहुत ही sorry हूँ तुम जब चली गई थी तो मुझे सोचने में वक्त मिला था मैं अब बदल चुका हो तुम जब गई थी तुमारे parents को मैंने बहुत सारे पैसे बेज़े है वो से अशुर करता है कि मैं आपसे अच्छे से रहूँगा मैं तुमें कभी भी हट नहीं करूँगा क्रीम अभी भी उसे response नहीं देती क्रीम का पदी अब चीर जाता है और डिरिक्ट्व को कॉल करता है इस डिरिक्ट्व को वो पैसे देता है और के को एक सुमकसान जगा वो लेकर आते है के ने क्रीम के पदी को गोल्फ बॉल से मारा था अब यही उसका पदी के के साथ कर रहा है थोड़ी देर बाद केको बजाने के लिए पुलीस ओफिसर आ जाते है तो के उस पुलीस ओफिसर पर ही जपक जाता है अब हमें के डायरेक्ली प्रिजन में दिखाय गया है उसके जो इन्मेंट्स होते हैं उनके सामने वो इमेजनरी गोल्फ खेल रहा है ऐसा प्रिटेंड करता है इसमें से एक इन्मेंट उसका इमेजनरी गोल्फ टॉल है यह चीन लेता है इसी वज़े से इन दोनों में फाइट हो जाती है और सुलीटरी में केको रख दिया जाता है जब केक को चेक करने के लिए वहाँ कार्ड आता है तो केच छुप जाता है उसे वो प्रिटेंड कर रहा होता है कि वो वहाँ एक्जिस्ट नहीं करता कार्ड को अंदर आना पड़ता है उस पर चीट गया होता है तो उसे बहुत मारता है आत्मे करीम का हजबन उसके पास आजाता है वो कहता है मैं सोच रहा था उसे पूछता है कि मैंने क्या गलत किया है करीम कुछ भी बोलने रही होती है वो के के साथ रह रही थी उस पर भी वो नाराज होता है उसे फिर वो स्लैप कर देता है क्रीम भी इस पार रुकती नहीं और वो उसको भी मारती है क्रीम की केर करने वाला कोई नहीं था के ने उसकी केर की थी और अब उससे फिर से अच्छा लगने लगा है वो उस पे अत्याचार नहीं होने दे रही वो उससे मारती है के फिर से उसने जो गार्ड को जलावा दिया था वो ही देता है गार्ड अंदर आता है और उसे बहुत मारता है नेक्स जिंग क्रीम घर पर होती है तो उसे जो भी कपड़े अच्छे लगते है वो पहनती है बाहर जाती है और पहले जो एक घर में वो गई थी उसे पुछते है कि ये कौन है या आदमी कहता है कि मुझे नहीं पता उसे जाकर उठाने वाली होती है पर ये आदमी कहता है कि थोड़ी देर इसे सोने दो क्रीम जब अपनी नीन से जाकती है तो वो डारेक्टी चलने लग जाती है फिर से अपने घर आ जाती है क्रीम जो के के साथ महसूस कर रही थी उसे फिर से एक बार महसूस करना था क्रीम का पदी घर पर होता है उसे पूछता है कि तुम कहा गई थी मैं तुमें कही भी जाने के लिए मना किया था क्रीम उसे कुछ भी नहीं बोलती के फिर से अपनी सेल में छुप जाता है इस बार कार्ड जब उसे देखने के लिए आता है तो कार्ड के पीछे हो छिप जाता है कार्ड फिर उसकी शैडो देख लेता है वो उससे बहुत इमारता है गार्डों से कहता है कि तुम्हारे shadow को तुम नहीं control कर सकते है इस cell में कि हमें meditate करता हो दिखता है वो एक fist बनाता है और अब इस fist को open करता है और fist open करने के बाद हमें इसमें एक आग दिखती है ये represent करता है कि कि जिस तरह से रह रहा था इसमें वो confined था पर अब उसे सब कुछ दिख रहा है उसे सब कुछ knowledge आ चुका है क्रीम खीड़की से बाहर देख रहे होती है तो उसका पदी उसके पास आता है उसे कहता है कि तुम उसके लिए wait कर रही हो कब prison से बाहर निकलेगा उसकी तुम रहा देख रही हो अब क्रीम का पदी उसे कहता है कि हम move out कर लेंगे वो घर sale करने वाले agent को call करता है वो क्रीम उससे उसका mobile छीन लेती है के को चेक करने के लिए इस बार जब guard आता है तो उससे कही भी देख नहीं पाता कि अब इस jail से escape कर चुका है जो police officer के को investigate कर रहा था उसके पास हो आता है और उससे बहुत मारता है के कहा है इससे वो figure out नहीं कर पाता और मार खाता है के हमें भी इस scene में कही भी नहीं दीखता इसका मदलब है के अब invisible हो चुका है इसका मदलब क्या है यह मैं आपको movie के end में बताऊंगा हमें boxer का घर फिर दिखाये गया है boxer और उसकी जो wife होती है इन दोनों में जगड़ा चल रहा होता है boxer की wife को लग रहा होता है कि boxer का affair हो रहा है या फिर उसे कोई घर पर है ऐसा मैसूस होता है वो पूरे घर में चानते है और वहाँ कोई भी नहीं होता इस boxer ने अपना poster घर में लगा आता है जब वो इस poster को देखता है तो उसकी आख वहाँ से missing होती है इसका मतलब है कि किसी लोग को भी अपने आपको देखने नहीं दे रहा अगर लोग उसे देखेंगे नहीं तो उसे हट भी नहीं कर पाएंगे जिस घर में क्रीम आकर सोकर चली गई थी उसे गर में के भी आया था यहाँ जो और एद रहे थी उसे लगता है कि यहाँ कोई है पर वो इसे explain नहीं कर पाती क्रीम जिस cushion पर सोई थी उसी cushion पर सोकर वो चला जाता है इसके बाद हमें दिखता है कि वो फोटोग्राफर के अपाटमेंट में आ जाता है फोटोग्राफर भी गोल्फ की प्रैक्टिस कर रहा होता है इस फोटोग्राफर को अब लगता है कि उसके fat में कोई definitely है वो अलग-अलग जगापर अपनी बैट मारता है पर वहाँ कोई भी नहीं होता वो फिर अपनी girlfriend को call करता है वो उसे घर में आने के लिए बोलता है वो जब घर पर आती है तो वे दोनों intimate होने के कोशिश करते है तब ही उन्हें लगता है कि इस घर में के है हम देखते हैं कि क्रीम की जो फोटो थी है वो सही से लग चुकी थी पर अब फिर से के उसे अलग-अलग जगापर लगा देता है क्रीम जैसा उसके फोटो का जाती है उसी तरह से उसे अड़िस कर देता है फोटोग्राफर और उसकी girlfriend जब देखती है तो वहाँ से फोटो मिसिंग होती है यह दोनों फिर बहुत ही डर जाते है क्रीम के पदी को कॉल आ जाता है और उसे पता चल जाता है कि कि अब जेल से फरार हो चुके आए जब रात होती है तो क्रीम के पदी को भी लगता है कि उसके घर में कोई है वो भी अपनी गॉल्ट बैट लेता है और हवा में मारने लग जाता है उसे वो कही भी नहीं मिलता वो जब बेड में सोने के लिए आता है तो वो क्रीम से कहता है कि वो अब यहाँ आ सकता है जब midnight होती है तब क्रीम उठती है और घहम में केक को ढूरने लग जाती है वो जब एक mirror के पास आती है तो उसे वहाँ के दिखता है उसका husband भी उसके पास आ जाता है पर उसे के कही भी नहीं दिखता क्रीम को पता है कि केक को अब कोई भी देख नहीं पा रहा तो अपनी पती को फिर से I love you कह देती है उसका पती खुश हो जाता है और उसे हग करता है उसके पती ने जब उसे हग क्या होता है तो पीछे से के और क्रीम दोनों किस कर रहे है इसा हमें दिखता है इस फ्रेम का मतलब है कि इसी घर में अब ये तीनों रहने वाले है केक को कोई देख नहीं पा रहा तो यहां आसानी से वो रह सकते है अगले दिन क्रीम बहुत सारा बेकफास्ट बनाती है उसका पती बहुत दी खुश हो जाता है वो जादा ही मुस्कर आ रहे होती है उसका पती उसे कम मुस्कर आने के लिए और बेकफास्ट करने के लिए बोलता है उसका हजबन विर्खोश हो कर काम के लिए निकल जाता है के और क्रीम एक दूनों को किस करते है और इसके बाद एक ही वेट स्केल पर हमें दिखाय गए है जैसे हमने मुवी के फर्स में देखा था कि उसके घर में जो वेटिंग मशीन थी उसको वो रिपेर कर रहा था गेम के जो लाइफ का बैलनस है वो रिपेर करना चाता था पर इस बार वो ये कर चुका है मुवी कदम होती है और स्क्रीन पर एक मैसेज आता है इस मैसेज में कहा जाता है कि आप ड्रीम में रह रहे हो या रेयालिटी में ये डिफ्रेंशेट कर पाना बहुत ही डिफिकल्ट है यही मूवी कदम हो जाती है पर के के साथ क्या हुआ था यह आपको आप मैं explain करूँगा डारेक्टर ने जिस तरह से यह story बताई है इसके अलग-अलग interpretations आप कर सकते हो हमें के meditation करता हो दिखा है और कैसे invisible होना है इसके practice को कर रहा होता है अगर हम देखे तो इसने यह art अब master कर लिया है वो guard को जलावा देकर jail से भी भाग जाता है और invisible पूरा हो जाता है इसका second explanation है कि जब के guards को जलावा दे रहा था हमेशा वो छिपता रहता था जब guard ने उसे बहुत मारा था वो सचमुच में वहां बर चुका था अब जिस guard ने उसे मारा था यह trouble में आ सकते है तो इसलिए इनने ने cover up story की थी उनने कहा था कि के jail से फरार हो जुका है यह जो भी सब हो रहा था यह के की soul कर रही थी इस movie का जो third explanation है वो हम cream के perspective से देख सकते है movie के last में एक line आई थी और उसमें कहा गया था कि dream में हम जी रहे है या reality में हमें पता नहीं है यह बहुत ही hard है ना हम फिर इसका interpret कर सकते हैं हम life में जो भी सब चीजे dream करती है वो कभी कभी reality में भी आ जाती है Einstein ने भी अपने quote में कहा था कि आप जिस तरह से इस world को देखते हो उसी तरह से world बन जाता है इसका मदलब एक cream यह सब imagine करी है उसे लग रहा है कि prison से वो escape हो उसके मन में वो fix कर ले थी है कि के हमेशा उसके साते रह रह रहा है और अपने life का balance को करना चाती है इसलिए वो फिर से अपने पती के सान्थ amends जो होती है वो सही कर लेती है इसी तरह से अलग-अलग explanation के साथ यह movie हमें छोड़ कर चली जाती है बहुत ही अलग तरह की यह story थी आपको यह movie कैसी लगी प्लीज मुझे comment section में बताना आपको अगर कुछ movie suggestion हो फुपी आप वहाँ बता सकते है अगर आपको यह video अच्छा लगा है तो प्लीज इस video को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ तो इसलिए आप subscribe भी कर दीजेगा bell notification icon में दबा दीजिए यहने कि आपको सब movies मिलती रहे है हम फिर से मिलेंगे नए explanation की साथ तब तक के लिए thank you और अपने आपका आप खैल रखिये